हमारा लास्ट टॉपिक ऑपरेटर ओवरलोडिंग का वो है, हम हमने एक्सट्रैक्शन जो ऑपरेटर है इनको जो है ओवरलोड करना है। देखिए अगर मैं सी इन लिखना चाहूँ तो मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये मुझसे कम्प्लेक्स और रियल नंबर दोनों इनपुट ले, लेकिन क्या हमने कोई ऐसा काम किया? तो उसने क्या कहना है, मुझे उसने एरर देना कि भाई ये क्या करने जा रहे हो, आउट सी आउट भी नहीं वो आपको करने देगा। चलें हम करते हैं। एक्चुअली हमने क्या करना था, हमने ये काम करना चाह रहे थे कि ये हमसे जो है ना समथिंग लाइक दिस, हम कहते हैं जी C out enter real number, और फिर ये क्या करता हमसे सी इन करता सी वन डॉट सेट, यानी एक वेरिएबल लेना था उसमें सेट करना था। हम ये काम करना चाह रहे, समझ लगी होगी आपको, इनपुट लेना चाह रहे थे। तो कौन सा ऑपरेटर हमारे पास ऑपरेटर है जो ये एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर है, याद रखिएगा ये ऑपरेटर देखिए आपके ये जितने ऑपरेटर्स थे इनके एक एंड पे यही क्लास का कोई ना कोई ऑब्जेक्ट होता था और दूसरे एंड पे आप कुछ और हो जाता था। लेकिन जब आप सी आउट सी इन करते हैं ना, तो ये सी इन ये जो दोनों है ना, ये आपकी आई स्ट्रीम और ओ स्ट्रीम इस क्लास के ऑब्जेक्ट है। तो इसका ये मतलब हुआ कि ये तो किसी और क्लास का ऑब्जेक्ट है जो कि हमारी कॉम्प्लेक्स क्लास के डाटा मेंबर को एक्सेस करना चाह रहा है। सो ऑब्वियस हमारा टॉपिक था फ्रेंड फंक्शन, तो हम फ्रेंड फंक्शन का इस्तेमाल करते हुए हम अपने इस आखिरी टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। पहले मैं सी आउट करता हूँ, तो सी आउट में मुझे क्या करना है, लेट मी रिफ्रेश दिस। मुझे ये जो है ना कॉम्प्लेक्स, इसको मैं ये लेके आता हूँ ताकि मेरे पास ये इस वक्त लेटेस्ट आ जाए चीज़। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास इसको मैं क्लियर करता हूँ, यहाँ मेरे पास प्रिंट का फंक्शन भी होगा, प्रिंट का हमने ऑलरेडी लिखा, अब उसको हम ख़त्म कर देंगे। तो किसके साथ रिप्लेस करेंगे हम, अपने नए ऑपरेटर के साथ। तो इसके सिग्नेचर ये होते हैं फ्रेंड ओ स्ट्रीम आउटपुट के लिए, ऑपरेटर एम्परसेंड ऑपरेटर, इसका ये रेफरेंस मांग रहा है ओ स्ट्रीम का, operator and then we से ये हमारा ऑपरेटर है और ऑब्जेक्ट होगा ओ स्ट्रीम का, आउटपुट स्ट्रीम का। तो हम कहते हैं जी आउट कोमा हमारी क्लास का ऑब्जेक्ट, लेकिन कांस्टेंट मेंबर ताकि चेंज ना हो सके उसमें, const complex ampersand OBJ, right. और करना क्या हमने, नथिंग, कोई बड़ा काम नहीं करना। आ जाए ज़रा, ये वाला जो हमने काम किया था, what we have here, print, print के फंक्शन में जो लिखा हुआ है ना ये वाला, यही काम हमने वहाँ पे करना है। ओके जी, यहाँ पे हम आएंगे और यहाँ पे क्या करेंगे हम, आउट आउट जो हमने ऊपर वेरिएबल यूज़ किया है और आगे ये सी आउट नहीं करना, आउट करना है, यानी ये वेरिएबल जो हमने यहाँ यूज़ किया। और उसके बाद हमने कहना भाई आउट ऑब्जेक्ट वापस दे दिया हमें, रिटर्न आउट, ये ऑब्जेक्ट वापस आ गया। अब होगा क्या, जब भी सी आउट करेंगे, सी आउट को इस ऑपरेटर सी आउट के आगे कोई ऑब्जेक्ट लिखा होगा, वो देखेगा कि सी आउट तो मुझे मिल गया, सेकंड मुझे ये मिल रहा है कॉम्प्लेक्स नंबर, तो मैंने कॉम्प्लेक्स के अंदर मैंने ये काम करना है, तो वो इसको प्रिंट कर देगा। It's so simple, C out C one. अब इसने एरर नहीं देना, अब ये इस चीज़ का एरर नहीं देगा। अब ये इसका हमारा जो अपना एरर आया वो तो आएगा ही ना, क्योंकि ये हमें पता है कि हम इसको ओबीजे के ज़रिए एक्सेस करेंगे, ओबीजे। ठीक है जी। अब फ्रेंड क्लास है तो फ्रेंड फंक्शन है, देयरफॉर उसे क्या करना है, उसने उसका प्राइवेट मेंबर को एक्सेस कर सकता है। एनीथिंग लेफ्ट? सी वन, क्या यार क्या प्रॉब्लम क्या इसको, एरर देखे नीचे क्या लिखा आ रहा है, ऑपरेटर का तो मैंने सही नाम लिखा है। ओ स्ट्रीम को एज अ रेफरेंस पास करना है, रिमेंबर this, हम इसको ऑब्जेक्ट नहीं है, ये रेफरेंस जाएगा इसको, C out as a reference उसको जाएगा, ये ये इसका पूरा सिग्नेचर है। रेफरेंस ही वापस आएगा और रेफरेंस ही जाएगा इसमें। ओके, अब ये उसने प्रिंट कर दिया फाइव प्लस यानी सी वन को प्रिंट कर दिया। देख लें, हमें अब प्रिंट का फंक्शन को डिलीट कर दिया, हमें नहीं चाहिए प्रिंट का function. Where is this, no need, print का फंक्शन अब हमें नहीं चाहिए। अब आप देख रहे हैं आपका कोड कितना सिंपल हो गया ये काम करने से, आप डायरेक्टली सी आउट करवा रहे हैं। इसी तरह ओ स्ट्रीम है, आई स्ट्रीम, इनपुट स्ट्रीम है, तो मैं इसको कॉपी करता हूँ, ज़रूरत तो नहीं थी कॉपी की, खैर मैं क्योंकि मैंने तो यहाँ चेंज करना, ओ की बजाय इनपुट स्ट्रीम है, यहाँ ये सिंबल चेंज होगा, आई स्ट्रीम है, इनपुट स्ट्रीम है। और अब हम क्योंकि चेंज करने जा रहे हैं कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट की जो वैल्यू है वो हम इनपुट करेंगे, इसलिए हम इसको कांस्टेंट नहीं लेंगे। ये आप डिफरेंस देख लें क्या फ़र्क है इसका। ये मैं अब इसे कहता हूँ इनपुट, तो कॉन्स्ट नहीं होगा अब हमारा, क्योंकि अब हम ऑब्जेक्ट की वैल्यू को चेंज करने जा रहे हैं, कॉन्स्ट में आप चेंज नहीं कर सकते। Then what I want, I say my C out यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा जो हमारा अपना सी आउट है, ताकि हमें प्रॉम्प्ट भी नजर आए। सी आउट, सी आउट में मैं कहूँगा एंटर रियल नंबर और रियल पार्ट, ये मैं कहूँगा इससे सेमीकॉलन, और ये इनपुट जो हमने यूज किया सी इन नहीं करेंगे, इस इनपुट को यूज करेंगे, input only this part, right, obj dot real. Then I say cout, cout में मैं कहूँगा एंटर इमेजिनरी पार्ट, Enter imaginary part and then semicolon और इनपुट देन आई से ये इसके अंदर इनपुट ले लेंगे और आउटपुट की ज़रूरत नहीं है और यहाँ पे हम इसी ऑब्जेक्ट को इनपुट को रिटर्न कर देंगे इनपुट ऑब्जेक्ट। तो ये क्या करेगा, सी इन का ऑब्जेक्ट जब इसको ओवरलोड करेगा तो उसको मिलेगा नेक्स्ट, पहला तो उसको सी इन मिल गया, इनपुट स्ट्रीम का ऑब्जेक्ट मिल गया, दूसरा उसका कॉम्प्लेक्स नंबर मिला। जैसे ही मिला वो इस फंक्शन के अंदर आके आपको आउटपुट देगा और आपसे इनपुट लेने के बाद प्रॉपर प्रॉम्प्ट आ जाएगा। अर्लियर हमने क्या किया था, याद हो आपको, डेट को या किसी को भी जब इनपुट कर रहे थे, पहले हम किसी और वेरिएबल में लेते हैं, उस वेरिएबल की वैल्यू हम सेटर में डालते हैं सेट करने के लिए। तो अब हम ये कहते हैं कि जी पहले देखिए कितना सिंपल कोड है, सी इन कर दें हम, सी इन ऑब्जेक्ट पास हो रहा है एज अ रेफरेंस किसको, ऑपरेटर को, और उससे हमने कहा कि भाई तुमने सी इन सी को इनपुट करे और फिर हमें आउटपुट करके बता दे। ले जी हम इसको रन करते हैं, अगर हमारा कोई अपना एरर नहीं हुआ जो एज यूजुअल होते हैं एरर, ये देखें गलती, ठीक है, ये हमारा एक मिस्टेक था क्योंकि इनपुट और यहाँ पे भी ये, ये देख लें हम लाइन 139 पे इनपुट लिख दिया, इनपुट, ये एरर नीचे फ़ौरन आपको पता लग जाना ये देख के मैं क्या गलती कर रहा हूँ। अब इनपॉप, इनपॉप, इनपुट लिखना था यार, ये अगर लाइव क्लास में आप लोग बैठे होते तो आप फ़ौरन कहते कि यहीं पे गलत लिखा है। चलें कोई बात नहीं। Part, real part 7, imaginary part 4, enter लें जी, आपके सीन भी चला, सी आउट भी चला। So this is how easy आपने फ्रेंड फंक्शन का यूज़ करते हो। अगर ये फ्रेंड ना होता तो क्या होना था, चलें आप आपको इसका भी दिखा देते हैं। फ्रेंड नहीं करते तो you know better what is going to happen with you. उसने कहना था ये इमेजनरी और रियल पार्ट मैं एक्सेस ही नहीं कर सकता आउटसाइड द क्लास, ठीक है जी, वो एक्सेस ही नहीं कर सकता कि ये आप क्या कर रहे हो भाई। सो, आप इसके आर्गूमेंट ही गलत कर रहे हैं। सो, इसलिए इसका फ्रेंड होना लाजमी है। रीज़न ये कि ये आपके डिफरेंट जो है क्लास के ऑपरेटर हैं। सो, ये हमारा अब ये पार्ट ख़त्म हुआ। अब आप को कोई हैवी सी असाइनमेंट देंगे ताकि आप कुछ इसके ऊपर फर्दर प्रैक्टिस कर सकें। तो थैंक यू वेरी मच।